वेलकम टो टेक बल्क इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि क्या होते हैं POE स्विचिज और किस जगह पड़ती हैं हमें इनकी जरुवत वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर तो किजेगा ही साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजेगा सबसे पहले बात करते हैं POE की तो इसकी फुल फॉर्म होती है पावर ओवर इथरनेट POE के तरू हम किसी भी डिवाइज को डेटा और पावर एक साथ दे सकते हैं ओवर इथरनेट केबिल तो आप बात करते हैं P.O.E. सुचिस की, इन सुचिस की help से हम इनसे connected सभी device को एक साथ power और data दे सकते हैं P.O.E. सुचिस हमें 8 port, 12 port, 24 port और 48 port में देखने को मिल जाते हैं और यह managed और unmanaged switch दोनों में ही available होते हैं इन सुचिस से हम बहुत सारे devices connect कर सकते हैं लाइक IP phones, IP cameras, access points, P.O.E. सुचिस की help से हमें इन device में कोई भी अलक से power supply लगाने की जरुवत नहीं पड़ती और सबसे पहला P.O.E. सुचिस हमें 2003 में देखने को मिला था P.O.E. सुचिस के बहुत सारे extended version market में available हैं लाइक P.O.E., P.O.E.+, U.P.O.E. जो P.O.E. और P.O.E. प्लस सुचिस हैं वो I.E.E. स्टेंडर पर वर्क करते हैं जबकि U.P.O.E. एक Cisco proprietary standard है जो केवल आपको Cisco के device में ही देखने को मिलेगा अब बात करते हैं इनके difference की तो P.O.E. और P.O.E. प्लस में केवल watts का difference है P.O.E. 15.4 watt का current provide कराता है अपने हर port पर जबकि P.O.E. प्लस 30 watt का current provide कराता है अपने हर port पर और यह दोनों ही Ethernet cable के 2 pair यूज़ करते हैं और अब बात करते हैं U.P.O.E. की U.P.O.E. की full form है universal power over Ethernet और यह अपने हर port पर 60 watt का current provide कराता है और यह 2 street pair cable के 4 pair को use करता है और अब हम जानते हैं इनका use P.O.E. का use हमारे IP phones, IP cameras और access point में होता है P.O.E. प्लस का use PTZ camera और dual band access point में होता है U.P.O.E. का use हमारे network switches और LED lights को power देने के लिए होता है